Hi, this is Jogadar Singh and you are watching class 9, chapter 1, Real Numbers, Basics of Operating Rational and Irrational Numbers. So in this lecture, what comes first? अब हमारे पास कुछ formulas हैं, जिनको use करके हम आपने आगे वाले जितने भी questions आने वाले हैं, हमारे example भी होंगे और हमारे exercise के questions भी होंगे, उन्हें हम solve करेंगे. और ये सारे formulas सिर्फ 9th में काम नहीं आते, 10th में भी use होते हैं, 10th में इन सब के लिए अलग से chapter नहीं है, जैसे आप 2 प्लस 3 is equal to 5, बचपन में वो chapter था आपके लिए, बट अब आपके लिए chapter नहीं है, directly use होता है, multiplication, addition, ये सब जो कभी chapter हुआ करते थे पूरे पूरे, आज की rate में इनकी भी खास value नहीं है, हम केवल apply करते हैं, same, similarly, हमारी 9th में हम जितना भी पढ़ने वाले हैं, वो 10th में use होने वाला है, so don't miss anything, पूरा वीडियो देखा करो आप, तभी जाके आप चीजों को समझेंगे, otherwise, जितना portion भी आप miss करोगे, समझ लो, वहाँ पर आपके marks cut हो गए, और उतने marks आपको exam में कम मिलेंगे, so हमारा first formula है, under root a, b, under root में हमारे पास कोई दो number multiple में है, तो हम इने separate करके लिख सकते हैं, दोनों का root अलग-अलग और बीच में multiple का sign, next formula है हमारा, ये a upon b, पूरे के उपर under root है, तो directly root a upon b को हम separate कर सकते हैं, root a हमने numerator में root के साथ अलग से ले लिया, और b को हमने denominator में अलग से ले लिया, हम इनको distribute कर सकते हैं, root को numerator और denominator में separately, जैसे हमने multiple में root को separately distribute किया था, चलो ये समझ में आगे आपको, our next formula is, root a plus root b into root a minus root b, तो इसकी calculation हमारी आएगी a minus b, इसको आप ध्यान से देखो, हमने एक formula पढ़ा था, x plus y और x minus y, तो इसके लिए हमारे पास एक general formula था, x square minus y square, यहाँ पे क्या है, x की जगे पे root a है, y की जगे पे root b है, तो यानि की root a का square और root b का square हमको कर लेना है, तो practically यही तो हुआ, a minus b, कोई भी अलग चीज नहीं है, यह जो formula हमने last year पढ़ा था, वही यहाँ पे apply हुआ है, अगर आपको यह formula याद नहीं भी रहता है, तो आप last year में पढ़ा हुआ directly use कर सकते हो, चलो हमारा next formula क्या कहता है, यह कहता है, अगर हमारे पास यह दो bracket है, root a plus root b into root c minus root d, यह different है, यहाँ पे minus है और यहाँ पे plus है, तो इस चीज को multiple करने का technique आपको याद है, देखो, root a को second bracket के दोनों item से multiple करके यहाँ पे लिख दिया, root a को c से multiple करके हमारा root ac आया, second item हुआ हमारा minus root ad, ठीक है, अब इसके बाद में हमने क्या किया, first bracket का यह जो b है, इसको हमने second bracket के दोनों चीजों से multiple कर दिया, और वो यहाँ पर लिख दिया हमने directly, और यह जो minus का हमारा sign आ रहा है, इन दो जगे पे, यह सिर्फ इस d के region से आ रहा है, क्योंकि root d हमारा minus का था, इस minus के कारण हमारा यह minus हुआ, इसी minus के region से हमारा यह भी minus हुआ, चलो हमारा next formula क्या कहता है, यहाँ पर root a plus root b, इसका हमारा whole square है, और whole square को open करके क्या मिलेगा, कुछ नहीं है यहाँ पर, x plus y का जो हमारा whole square का formula था, वही हमने apply किया है, कुछ भी नया नहीं है, तो आपको यह चीज़ भी समझ में आ गई, अब next हमारा जो formula है, वो यह है, कि same चीज़ हमें minus के साथ मिली है, तो इसमें अलग कुछ नहीं है, जैसे हमने plus वाला formula लिया था, तो हमारा middle में यहाँ पर plus आ रहा था, और यह हमने minus वाला formula लिया है, तो हमारा minus आएगा middle में, यह हम last year ठीक से कर चुके हैं, तो इसको repeat करने की ज़रूद नहीं है, यहाँ पर सिर्फ root वाली चीज़ है, तो बदले में उसका square होके बिना root का हो जाएगा, यह a square नहीं बनेगा, root a का square, that means only a, तो हमारा next formula क्या कहता है, हमारा next formula बुलता है, 1 upon a plus root b, तो इसके लिए हमें यह वाली situation आप याद कर लो, और इसे solve कैसे करते हैं, इसको हम create कैसे करते हैं, वो अपने next videos के अंदर with example मैं आपको समझाऊंगा, और similarly हमारा next जो formula है, 1 upon a plus b root x, तो इसको जब हम solve करेंगे, तो यहाँ भी हमारे पास यह वाली situation आ रही है, राइट वाली, आप अभी सिर्फ इसको देख लो, याद कर सको तो ठीक है, otherwise solve करना मैं आपको next videos में बता दूँगा, और यह जो हमारा x है, यह हमने क्या लिया है, natural number, so the next formula is, if we have 1 upon root x plus root y, in that case, we have this as right side, and here x and y, both are natural numbers, so students, यह सारे formulas आपको ठीक से याद होने चाहिए, अगर आपको यह याद से नहीं है, तो आप भूल जाएए कि इस chapter को आप आगे कर सकते हैं, आप जितना पढ़ चुके हैं, उतना ही आपके लिए काफी होगा है न, यह जितना भी concept मैंने आपको समझाया है, इस video में, यह आपके example से कहीं ज़्यादा important है, exercise के question से भी ज़्यादा important है, तो आप इसे एक नहीं, दो या तीन बार वीडियो को देखो, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा, तो आज के लिए इतना ही, थैंक्स फर वाचिंग,